Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So आज हम डिस्कस करने वाले हैं very important topic that is latent heat. Latent heat क्या होता है? सो, लैटेंट का मतलब क्या होता है? लैटेंट मतलब होता है हिडन, छुपा हुआ, ठीक है। मतलब यहाँ पर एक छुपी हुई हीट एनर्जी होती है जो कि यूज़ की जाती है पार्टिकल के बीच के फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को ब्रेक करने के लिए और अपना स्टेट चेंज करने के लिए। तो डेफिनेशन देख लेते हैं। The amount of heat energy which is used to break the force of attraction between particles of matter during the change in state. तो यहाँ पर हीट एनर्जी यूज़ की जाती है पार्टिकल के फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को ब्रेक करने के लिए स्टेट चेंज के दौरान। तो इसे हम समझेंगे एक्सपेरिमेंट से। तो देखिए यहाँ पर हमने बीकर ले लिया है, बीकर में हमने ले लिया है आइस और यहाँ पर हमने थर्मोमीटर लगा दिया है। अब देखिए, अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको हीटिंग करनी है, ठीक है। क्या करना है आपको? हीटिंग करनी है। तो हमने हीट करना स्टार्ट कर दिया है। अब देखिए, जब आपने फ्रिज से आइस निकाला था तो मान लीजिए आइस का जो टेम्परेचर था वो था माइनस टेन डिग्री सेल्सियस। फिर जब आपने इसे हीट करना स्टार्ट किया तो टेम्परेचर हुआ माइनस फाइव डिग्री सेल्सियस, फिर माइनस टू डिग्री सेल्सियस, फिर टेम्परेचर आ गया ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पर, ठीक है। और ये जो टेम्परेचर होता है ना, ये कांस्टेंट रहता है। जब आप हीट करना स्टार्ट करोगे तो क्या होगा कि टेम्परेचर बढ़ते बढ़ते आ जाएगा किस पे? ज़ीरो डिग्री सेल्सियस। अब ये जो टेम्परेचर रहता है ना, ये कांस्टेंट ही रहेगा, ठीक है। इसके ऊपर टेम्परेचर बढ़ेगा ही नहीं। कब तक टेम्परेचर नहीं बढ़ेगा? जब तक पूरा का पूरा आइस वाटर में कन्वर्ट नहीं हो जाता तब तक टेम्परेचर कांस्टेंट रहेगा। अगर आइस का एक भी टुकड़ा बचा है तभी भी टेम्परेचर कैसा रहेगा? ज़ीरो डिग्री सेल्सियस। जब पूरा का पूरा आइस वाटर में कन्वर्ट हो जाता है तब टेम्परेचर राइज करना स्टार्ट करता है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सोचने वाली बात क्या है कि यहाँ पर हम हीटिंग तो कंटिन्यूस दे रहे हैं, ठीक है, कंटिन्यूसली हीटिंग किए जा रहे हैं, किए जा रहे हैं, लेकिन यहाँ पर टेम्परेचर राइज क्यों नहीं हो रहा है? जब हम हीटिंग दे रहे हैं तो टेम्परेचर बढ़ना चाहिए, लेकिन टेम्परेचर कांस्टेंट क्यों बता रहा है? ये जो इतनी सारी हीट निकल रही है वो जा कहाँ रही है? तो ये हीट कहाँ पर जाती है? ये जो आइस के पार्टिकल्स होते हैं ना, हीट एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लेते हैं और वो हीट एनर्जी क्या करती है? पार्टिकल्स के बीच का जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, ये जो
आइस के पार्टिकल है ना।
इनके बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है उसको क्या करती है? ब्रेक करती है। आइस के जो पार्टिकल्स होते हैं कैसे होते हैं? क्लोजली पैक्ड होते हैं इस तरीके से, ठीक है। आइस का एक सॉलिड है और सॉलिड के पार्टिकल्स इस तरीके से चिपके हुए होते हैं। तो हीट एनर्जी क्या करती है कि ये जो पार्टिकल्स के बीच का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है ना, उसको ब्रेक करती है।
तो ये जो पार्टिकल्स है वो इस तरीके से इनके बीच में स्पेस आ जाता है। तो ये सॉलिड के पार्टिकल्स है, यहाँ पर स्पेस आ गया, तो ये हो गया लिक्विड के पार्टिकल्स। मतलब यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर स्टेट में चेंज आया है। तो यहाँ पर क्या होता है कि जो हीट एनर्जी होती है वो ये आइस के पार्टिकल्स क्या करते हैं, एब्जॉर्ब कर लेते हैं और फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को कम कर देते हैं, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को ब्रेक करते हैं और ये जो स्टेट होता है वो दूसरे स्टेट में कन्वर्ट होता है।